हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 historiography इतिहास लेखन का Lesson 5 पढ़ने जा रहे हैं। इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे यूनानी-रोमन परंपराओं के बारे में। यहाँ पे यूनानी-रोमन परंपराओं का अर्थ है कि किस तरह से इतिहास को लिखा गया, यूनान और रोम के अंदर में इतिहास लेखन की शुरुआत किस प्रकार से हुई, किस व्यक्ति के द्वारा इतिहास को लिखा गया, लिखने का तरीका क्या था, लिखने का आधार क्या था, किस तरह से उनको समाज के अंदर में स्थापित किया गया इतिहास लेखन को, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। कई बार क्या होता है कि जब हम चैप्टर का नाम पढ़ते हैं यूनानी-रोमन परंपरा, तो हम परंपरा से ये समझते हैं कि उनके सांस्कृतिक, उनके जीवन व्यापन, उनके तौर तरीकों के बारे में बात करने वाले हैं। बट यहाँ पे हम बात करेंगे तौर तरीकों के बारे में, पर इतिहास लेखन के तौर तरीकों के बारे में कि तरीका क्या था इतिहास लेखन लिखने का। जब हम रोम और यूनान के बारे में बात करते हैं, ग्रीक और रोम के बारे में बात करते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा विकसित क्षेत्र थे राजनीतिक आधार पर। कई सारे पॉलिटिकल थिंकर निकले यहाँ से, ग्रीक और रोम से। सांस्कृतिक आधार पर कई तरह की जो इनकी संस्कृति थी वो पूरे विश्व में फैली, ठीक है। इतिहास के आधार पर भी इनकी जो युद्ध हुए, उनकी जो कला क्षेत्र था वो बहुत ज़्यादा विकसित हुआ, ठीक है। कई सारे इतिहासकार निकले, कई सारे पॉलिटिकल थिंकर निकले, कई सारे जो भी विचारक थे, दूरदर्शी थे, वो निकले यहाँ से। तो उसके कारण से सबसे ज़्यादा विकसित क्षेत्रों के अंदर में इनको गिनती की जाती है। और देखो, जब हम इतिहास लेखन की बात करते हैं कि हिस्टोग्राफी क्या है, उसके बारे में हम जब डिस्कस करते हैं तो नॉर्मली क्या होता है, हिस्टोग्राफी के अंदर में इतिहास को, कोई भी घटना घटी उसको किस तरह से प्रस्तुत किया जा रहा है, किस तरह से लोगों के सामने रखा जा रहा है, उसके बारे में हम स्टडी करते हैं, ठीक है। और कोई भी घटना घटी, मान लो कोई इंसिडेंट घटा, ठीक है, तो उस इंसिडेंट को कवर करते समय किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है कि सही से तथ्य को रखा जाए, ठीक है, तथ्य की जांच की जाए कि सारे तथ्य सही हैं, क्रमबद्ध तरीके से रखा जाए। और इन सब का आधार क्या होता है, चार चीज़ों का आधार बनता है। पहला आधार होता है सामान्यीकरण, ठीक है, सामान्यीकरण हो। दूसरा होता है वस्तुपरकता। तीसरा होता है कारण कार्य, घटना के घटने का कारण क्या है, क्या परिणाम निकलेगा, उन सब के बारे में सोचना, ठीक है। और चौथा होता है इतिहासकार की सोच, उसकी दूरदर्शिता क्या है, उसका सोच क्या है, अपनी पर्सनल थिंकिंग क्या बनती है उसकी, उसके बारे में वहाँ पे डिफाइन करना, ठीक है। इन चारों के आधार पर एक इतिहास, एक किसी एक टॉपिक को, किसी एक इंसिडेंट को कवर किया जाता है, ठीक है। सिंपल सा समझ में आता है। इन सभी टॉपिक्स के बारे में मैंने पीछे के जो चार लेसन मैंने करवाए हैं, एक से लेकर चार तक, उसके बाद उसके अंदर में आप पढ़ सकते हो, वहाँ पे जाइए, वहाँ से पढ़िए, जिससे आपको ये चारों टॉपिक समझ में आए। उसके बाद यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। देखो, जब हम यूनान और रोम की परंपराओं के बारे में बात करते हैं तो कई सारे इतिहासकार आए, जहाँ पे सबसे पहले जो इतिहासकार के तौर पे जान, जाने जाते हैं हेरोडोटस, ठीक है, कहा जाता है। इनका जो नाम है हिंदी इंग्लिश में कई बार कंफ्यूजन होता है और अलग जगह अलग अलग जगह अलग अलग लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने हीरोडोटस लिखा है, कई जगह पे हेरोडोटस भी लिखा हुआ है। देखो, हेरोडोटस को अगर हम बात करते हैं तो ये ग्रीक राइटर थे, यूनानी राइटर थे, यूनान से बिलोंग करते थे, ठीक है। और ये फर्स्ट हिस्टोरियन के तौर पे जाने गए, पहले इतिहासकार के तौर पे इनको जाना जाता है। इनकी एक पुस्तक थी जिसका नाम था हिस्टोरिका, हिस्टोरिका, ठीक है। हिस्टोरिका के अंदर में जो हिस्टोरिका के बेसिस पे ही मतलब कई सारे यूनान के तथ्य के बारे में पता चला, किस तरह से लिखा जाता था उसके बारे में पता चला, और हिस्टोरिका के आधार पे इनको first historian, father of the history के नाम से जाना गया, ठीक है। इनका अगर जन्म की बात करें तो चार सौ पिचासी के अंदर में इनका जन्म होता है, ठीक है। ग्रीक के अंदर ही होता है, एशिया माइनर के अंदर में जो यूनानी बस्ती थी, एशिया माइनर की यूनानी बस्ती थी, उसके अंदर में यहाँ पे जन्म होता है। ये अपने जीवन काल के अंदर में कई जगह की यात्रा करते हैं, यात्रा करते हैं, यात्रा पे निकलते हैं। यात्रा के अंदर में क्या क्या कहाँ कहाँ घूमते हैं, तो फिलिस्तीन, बेबीलोनिया हो गया, पश्चिम एशिया हो गया, और कई सारी जगह, इसके अलावा भी बहुत सारी जगह घूमते हैं। फिलिस्तीन, बेबीलोनिया, पश्चिम एशिया और भी बहुत सारी जगह घूमते हैं, ठीक है। यहाँ पे अपने इतिहास की जो ये पुस्तक लिखी हिस्टोरिका, इसी को हम आधार बनाकर आगे हम बात करते हैं। हिस्टोरिका के अंदर में इन्होंने भारत के बारे में भी जिक्र किया, फ्रांस के बारे में भी इन्होंने जिक्र किया, ठीक है। और जबकि सबसे रहस्य वाली बात यह है कि ये कभी भारत आए ही नहीं थे, कभी फ्रांस गए ही नहीं थे, ठीक है। पर इनको जानकारी मिली कैसे? तो ये क्या हुआ, ये लोगों के आधार पर, लोगों के अनुभव के आधार पर, कोई व्यक्ति अगर फ्रांस गया है, कोई व्यक्ति अगर भारत गया है, उनके आधार पर जो ये जानकारी इकट्ठा की उन्होंने, उसके आधार पर इन्होंने लिखा। इनकी हिस्टोरिका जो पुस्तक है ये बहुत ज़्यादा रोचक, इससे पहले जो लिखी जाती थी इतिहास लिखी गई, ठीक है, वो इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं होती थी, पर नॉर्मली जब इन्होंने लिखा, इतिहास लिखने का शुरुआत किया तो बहुत ज़्यादा रोचक होने लगा, उसकी परिवर्तन हुआ, उसके अंदर में परिवर्तन हुआ। कैसे? सपोज करो उन्होंने एक लिखा, इन्होंने एक टॉपिक लिखा कि मेसोपोटामिया के अंदर में अनाज का उत्पादन होता था, ठीक है, खेती खेतीबाड़ी होती थी, पैदावार होता था, तो जो अनाज का उत्पादन होता था वो बहुत बड़ी मात्रा में होता था, ठीक है, कम से कम 100-200 गुना ज़्यादा होता था बाकी क्षेत्रों के मुकाबले में, ऐसा करके उन्होंने लिखा। तो पढ़ने वाले व्यक्ति को ऐसा लग रहा था कि साक्षात्कार वो चीज़ों को देख रहा है, वो फील कर रहा है, ठीक है, वो उसको इमेज कर पा रहा था, जिसके कारण से इनको बहुत अच्छा इतिहासकार के तौर पर देखा जाने लगा, ठीक है। लेखन, इतिहास लेखन लिखने का जो तरीका था उसके अंदर में एक तरह से परिवर्तन लाया इन्होंने, ठीक है, अलग तरीके से लिखना शुरू किया, काल्पनिकता को भी आधार बनाया वहां पर, ठीक है, कि किस तरह से चीज़ों को जोड़कर काल्पनिकता के आधार पर हम उसको प्रस्तुत कर सकते हैं, उसके ऊपर में कोशिश किया, ठीक है। साथ साथ में देखो यहाँ पे जब भारत के बारे में वो लिखते हैं तो कोई भी जानकारी का प्रमाणिक आधार नहीं था, ठीक है। रीजन क्या था कि ये किसी माध्यम से प्राप्त हुआ था, ठीक है, किसी ने बोला कि भारत के अंदर में ये चीज़ें हैं, तो उन्होंने उस माध्यम के आधार पर वो अपने पुस्तक के अंदर में भारत का जिक्र किया, फ्रांस का जिक्र किया और भी अन्य राज्यों का जिक्र मिलते हुए हमें दिखता है। हिस्टोरिका के अंदर में एथेंस के अंदर में यूनान और रोम के अंदर में दो सबसे बड़े राज्य थे, एथेंस और सब स्पार्टा के नाम से, जो सबसे ज़्यादा विकसित थे। यहीं से father of the history, father of the politics और भी कई सारे विचारक निकल के आए थे।
तो हिस्टोरिका के अंदर में एथेस जो राज्य था, एथेस साम्राज्य राज्य, उसके युद्धों का वर्णन किया गया है और उनके अंदर में किस आधार पर युद्धों का वर्णन किया गया है, जो भी मैं पॉइंट्स बताने वाला हूँ यही यूनान इतिहास लेखन की पॉइंट्स को हम डिफाइन कर सकते हैं। कैसे किया गया, तो आंखों देखा हाल, किस तरह से युद्ध हुआ, कैसे हुआ, आंखों देखा हालों को वहाँ पे हाल को डिफाइन किया गया, ठीक है। साथ साथ में काल्पनिक बातें, जो काल्पनिक आधार पर जो बातें थी उनके उन उसको आधार बनाया गया यहाँ पर, ठीक है, ठीक है। वस्तुपरकता को आधार बनाया गया, ठीक है। किस तरह से चीज़ों का संबंध है आपस में, इंटरलिंक किस तरह से करता है, वस्तुपरकता किस प्रकार से वर्क करता है इतिहास लेखन के अंदर में, सबसे पहली बार यहाँ पे वस्तुपरकता का उपयोग किया गया। और वस्तुपरकता होता क्या है, बहुत सारे बच्चे जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे होंगे उनको समझ में नहीं आएगा वस्तुपरकता होता क्या है। तो आपके लिए सिंपल सा सजेशन ये है कि वस्तुपरकता के लिए आप इसके प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से देख लीजिए, ठीक है, मिल जाएगा आपको, सब कुछ दिख जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दिया हुआ है पहले से, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे वस्तुपरकता का उपयोग किया जाने लगा इतिहास लेखन के अंदर में। साथ साथ में तथ्यों का सत्यता के ऊपर जांच करना, जो भी तथ्य थे, ठीक है, उसका किस तरह से उपयोग किया जाना है, किस तरह से चीज़ें सही है नहीं है, ठीक है, लेखन के आधार पर सत्यता है या नहीं है, उसके ऊपर जांच किया जाना, ठीक है, अधिक महत्व देना तथ्यों को, जांच को, इसके ऊपर में जोर दिया जाने लगा। यथार्थ, अगर कोई घटना घट रही है, ठीक है, तो उसको यथार्थ रूप में प्रस्तुत करना, इसके ऊपर में भी यहाँ पे जोर दिया गया। यथार्थ हो घटना, इसके ऊपर में यहाँ पे जोर दिया गया, ठीक है। रोचक और आकर्षक ढंग से तथ्यों को प्रस्तुत करना, ठीक है, रोचक हो जिससे जो पढ़ने वाला व्यक्ति हो वो इंटरेस्ट ले सके, उसको समझ सके इजीली, वो उसको डिफाइन कर सके, अपने आप से रिलेट कर सके, उसके आधार पर यहाँ पे चीज़ों को डिफाइन किया गया। और यही विधि रही हेरोडोटस की हिस्टोरिका के अंदर में इतिहास लेखन लिखने की, ठीक है। यहाँ पे सबसे बड़ी बात करें तो कोई बड़ी घटना होने से पहले उसका संकेत मिल जाता है। हेरोडोटस ने इसके ऊपर में पॉइंट उठाया कि अगर कोई भी घटना घटने वाली है तो आपको पहले से ही अनुभव हो जाएगा कि ये घटना घटने वाली है, ये मानना था इतिहास लेखन के अंदर में, ठीक है। साथ साथ में कहते हैं कि लेखकों को, लेखकों ने राजनीतिक गतिविधियों से हटकर कार्य किया। जो भी इसके अंदर में प्रस्तुत किया गया या जो भी उस समय के इतिहासकार रहे, उन्होंने राजनीतिक को छोड़कर जो समाज के अंदर में घट रहा था, जो सांस्कृतिक आधार पर चीजें हो रही थी, जो समाज के अंदर में घट रहा था, उन चीजों को यहाँ पे पॉइंट आउट किया गया, ठीक है, राजनीतिक गतिविधियों से हटकर, ठीक है, कि राजनीतिक सत्ता में क्या आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, कौन राजा है कौन रानी है, उसको छोड़कर यहाँ पे बाकी चीजों के बारे में वर्णन किया गया, ठीक है। तत्कालीन समाज में अंधविश्वास बहुत ज्यादा था और अंधविश्वास को भी यहाँ पे जिक्र किया गया इनकी पुस्तक के अंदर में, ठीक है। साथ साथ में देवीय शक्ति में विश्वास, इसके बारे में भी वर्णन किया गया। निष्पक्षता एवं निस्वार्थ भाव से इतिहासकार के द्वारा इतिहास लेखन किया गया, इसके बारे में हेरोडोटस यहाँ पे बोलते हैं अपनी पुस्तक हिस्टोरिका के अंदर में, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। ये हेरोडोटस क्या है, फादर ऑफ द हिस्ट्री के नाम से जाने जाते हैं, जो यूनान से बिलोंग करते हैं, यूनान के इतिहासकार हैं और फादर ऑफ द हिस्ट्री के नाम से जाने जाते हैं। अगले जो इतिहासकार के तौर पे आते हैं Thucydides करके आते हैं, ठीक है। इनका भी जो नाम है दोस्तों इंग्लिश में अलग, कई जगह पे अलग अलग लिया जाता है और हिंदी में कई जगह अलग अलग लिया जाता है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे थूसाइसाडाइसिस करके आएगा, पर कई जगह पे इनका जो आपकी पुस्तक में, जो आपकी बुक है IGNOU की, उसके अंदर में नाम दिया हुआ है थूसी Thucydides करके नाम दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे नाम को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि गूगल कई बार क्या होता है कि इंग्लिश से जब हिंदी में वो कन्वर्ट करता है तो अपने हिसाब से जो उसको कंफर्ट लग रहा होता है वो अपने हिसाब से वो लिख देता है। तो आपकी पुस्तक में कुछ इस तरह से नाम दिया गया है, तो इसी को हम लेकर कंटिन्यू करते हैं, Thucydides. देखो अब हम Thucydides की बात करते हैं तो नॉर्मली इनको फादर ऑफ द वैज्ञानिक आधार पर, ठीक है, साइंटिफिक हिस्ट्री का माना जाता है कि father of the scientific history, ठीक है। वैज्ञानिक आधार पर इतिहास लेखन का इनको जनक माना जाता है कि किस तरह से वैज्ञानिक आधार, एक वैज्ञानिक मतलब सत्यता की जांच करने के लिए एक तरीका का आधार किया इन्होंने, वैज्ञानिक आधार लिया, ठीक है। इससे पहले जो इतिहास लेखन लिखा जाता था, जैसे इन्होंने हिरोडोटस ने लिखा, तो उन्होंने काल्पनिक आधार को बहुत महत्व दिया कि ये कल्पना करके उन्होंने ये लिख दिया कि ऐसे है, ऐसे होता था। पर जब ये Thucydides आते हैं तो उन्होंने वैज्ञानिक आधार को माना और उसके आधार पर लिखना शुरू किया, जिसके कारण से इनको father of the scientific history कहा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। इनका जो जन्म होता है 460 के अंदर में होता है, 396 के अंदर में इनकी मृत्यु हो जाती है। यूनान इतिहास लेखन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ये भी यूनान से बिलोंग करते थे, इतिहास लेखन के अंदर में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एथेंस के साथ साथ इनके निकट संबंध थे, ठीक है, एथेंस से ही बिलोंग करते थे, एथेंस के साथ इनके निकट संबंध थे। अगर इनके जीवन व्यापन के, इनके जीवन के बारे में बात करोगे, जीवन काल के बारे में बात करोगे, तो ये एक जर्नल थे, एक सेना के अंदर में वर्क करते थे, ठीक है, जर्नल थे, जो आ, आ, मतलब सेना के अधिकारी थे, जर्नल थे, और एक युद्ध के अंदर में ये कमान संभाल रहे थे और वो युद्ध को हार जाते हैं, जिसके बाद वहाँ का जो राजा होता है वो इनको देश निकाला दे कर देता है, निष्कासित कर देता है। और निष्कासित करने का रीज़न क्या होता है कि वो असफल हो जाते हैं अपने जर्नल, अपने युद्ध के दौरान में। युद्ध कौन सी होती है? तो पेपोलोनियाई वॉर होता है जो एथेंस और सपाटा के बीच में लड़ा जा रहा था। उस युद्ध के अंदर में ये असफल हो जाते हैं, जिसके बाद इनको वहां से निष्कासित कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, निर्वासित कर दिया जाता है। उसके बाद ये दूसरे जगह आके रहने लग जाते हैं और एथेंस से इनका इस तरह से दिखाया जाता है कि बहुत पुराना संबंध था, ठीक है। और फिर वो हिस्ट्री लिखने की शुरुआत करते हैं। हिस्ट्री लिखने की जब शुरुआत करते हैं, जब इनका एज नॉर्मली अपने यंग एज में होते हैं, ठीक है, तो उस समय हेरोडोटस अलग अलग जगह पे कथावाचक के तौर पर, ठीक है, मतलब हिस्ट्री की कहानियां सुनाया करता था कि ऐसे घटना घटी, इस तरह से हुआ, इस तरह से हेरोडोटस अलग अलग जगह पे जाके मंचों के ऊपर सुनाया करता था। और जो थूसीसाइसिस, Thucydides थे वो भी इनकी कहानियां सुना करते थे। सोचो, Herodotus father of the history वो कहानी सुना रहा है और upcoming the father of scientific history वो इसकी कहानियां सुनकर बड़ा हुआ और वहाँ से इसको प्रेरणा मिली कि ये भी इतिहास लिखेगा, इतिहास लेखन की शुरुआत करी, ठीक है। कथावाचक क्या होता है, जैसे आज के समय में बहुत सारे व्यक्ति हैं, जैसे कुमार विश्वास हो गया, मोरारी बापू हो गए, और भी बहुत सारे कथावाचक हो गए जो अलग अलग जगह कथा सुनाते हैं, ठीक है। नेता जैसे होते हैं ना कि ये बताते हैं कि ये वाली घटना ऐसे घटी, मोदी जी ने ऐसा कर दिया, केजरीवाल ने दा, मतलब जो भी नेता है स्टेज पर चढ़ के यही कर रहा होता है ना। लोगों आप जब आप किसी नेता का भाषण सुनने जाओगे ना तो आपको लगेगा कि यार ये वाला बात तो मुझे पता ही नहीं था, मैं कौन सा न्यूज़ देखता हूँ, इसको कैसे पता चला, ठीक है, कि ये वाली ऐसी चीज़ हुई, इतना माफ़ कर दिया हमने, ये कर दिया, आपको ऐसा लगेगा, ठीक है। तो वो भी क्या कर रहा है, एक तरह से आपके लिए हिस्ट्री ही दिखा रहा है वो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। अब देखो Thucydides का क्या हुआ, जनरल के पोस्ट पे थे, उनको हटा दिया गया, भैया युद्ध में असफल हो गए तो तुम्हें निकाल दिया गया, राज्य से अलग कर दिया गया, एथेंस से वो दूसरी जगह चले गए। फिर भी उन्होंने हिस्टोग्राफी का स्टार्ट किया और हिस्टोग्राफी लिखा, यूनानी इतिहासकार के तौर पर जाने गए। इनके इतिहास लेखन के अंदर में किन बातों पर जोर दिया गया, सबसे महत्वपूर्ण आधार क्या था, वैज्ञानिक आधार, ठीक है। इन्होंने वैज्ञानिक आधार को माना, ठीक है, और वैज्ञानिक आधार पे ही इन्होंने इतिहास लेखन को आगे बढ़ाया, ठीक है। और इनका जो मेन था हेरोडोटस से इन्होंने अच्छा लिखा, ठीक है, हेरोडोटस से इन्होंने अच्छा लिखने का शुरुआत किया। हेरोडोटस की जो चीज़ें थी ना वो कल्पना काल्पनिकता के आधार पर थी, बहुत सारी चीज़ें काल्पनिकता के आधार पर जो सत्यता की जांच नहीं करती थी। आपने कल्पना किया, आपने अनुभव, दूसरों के अनुभवों के आधार पर आपने बोल दिया। किसी ने बताया कि भारत के अंदर में ऐसा होता था, आपने सुना, आपने लिख दिया, आपके हिसाब से कुछ और नया चीज़ ऐड करना है, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपने ऐड कर दिया, ठीक है। तो वो चीज़ें यहाँ पे इसने हटाया, ठीक है, जिसके कारण से इसको हेरोडोटस से ज़्यादा आधुनिक माना गया, अच्छा माना गया। रहस्यवाद पर विश्वास नहीं किया। कोई घटना घट रही है तो इन्होंने जो हेरोडोटस था वो रहस्यवाद को बहुत ज़्यादा देखा उसने कि देवी देवताओं की पूजा होती है, अंधविश्वास है, सगुन अपसगुन के बारे में उसने लिखा, ठीक है। पर इसने क्या किया, रहस्यवाद जो चीज़ें थी उसको यहाँ पे इग्नोर किया, ठीक है, रहस्यवाद के बारे में, ठीक है। आगे यहाँ पे हम बात करते हैं तो प्रमाणिक आधार, अगर किसी चीज़ का प्रमाणिक आधार है, ठीक है, तभी इसने प्रमाणिक आधार का जिक्र किया अपने इतिहास लेखन के अंदर में, ठीक है। तथ्यों की सत्यता की जांच करने की बात करी कि तथ्य क्या होने चाहिए, सत्य होने चाहिए, उसके ऊपर इन्होंने जोर दिया, ठीक है। कारण कार्य, कारण कार्य के ऊपर में इन्होंने जोर दिया। कारण कार्य क्या होता है, कोई भी घटना क्यों घटी उसके पीछे कारण क्या है, अगर कोई घटना घट रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा ही होगा, ठीक है। तो उसके ऊपर में भी यहाँ पे फोकस किया इन्होंने कि अगर कोई भी इंसिडेंट हो रहा है, ठीक है, तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण है, अगर कोई कारण है तो कोई ना कोई इंसिडेंट भी होगा, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें वहाँ पर रिलेट करके उन्होंने दिखाया, ठीक है। इन्होंने साथ साथ काल्पनिकता को भी आधार बनाया कई जगहों पे, पर उतना ज़्यादा काल्पनिकता को आधार बनाकर वो नहीं लेकर आगे बढ़े, ठीक है। विकसित और परिणामों के ऊपर में जोर दिया। जो इन्होंने इतिहास लेखन का तरीका था वो काफ़ी ज़्यादा विकसित था और साथ साथ में क्या परिणाम निकलेगा इसका, ठीक है, रिजल्ट क्या है उसके ऊपर में भी यहाँ पे फोकस करते हैं Thucydides. साथ साथ में वो कहते हैं कि इतिहास लेखन में देवी शक्ति का मुक्त, मतलब जो पहले हेरोडोटस था वो देवी शक्तियों को भी आधार बनाता था कि इस तरह से देवी शक्ति थी, इस तरह से देवी देवताओं की पूजा होती थी, ये देवी शक्ति के अंदर से ये परिवर्तन हुआ, इस तरह से देखा गया। पर जो Thucydides थे उनके अप्रोच के अंदर में, उनके पद्धति के अंदर में, ठीक है, इतिहास लेखन की पद्धति के अंदर में देवी शक्ति से मुक्त कर दिया गया इतिहास लेखन को और पूर्णतः वस्तुपरकता के आधार पर इन्होंने इतिहास लेखन की शुरुआत करी, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा, जैसे फादर ऑफ द हिस्ट्री के नाम से तो हेरोडोटस को जाना जाता है, पर उसके अंदर में जो परिवर्तन लाया गया, जो अभी का आधार है वो Thucydides को माना जाता है, जिसके कारण इनको the father of scientific history के नाम से जाना जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से Thucydides का हो जाता है अपना टाइम पीरियड खत्म, ठीक है। अब अगले जो इतिहासकार आते हैं, ठीक है, ये रोमन इतिहासकार हैं, ठीक है। हमने दो पढ़ा, यूनानी इतिहासकार, अब यहाँ पे हम जो दो इतिहासकार पढ़ने वाले हैं ये रोमन इतिहासकार के तौर पे जाने जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम रफ करते हैं और फिर उसके बारे में जाते हैं, ठीक है। ये जो इतिहासकार हैं इनको लीविस, ठीक है, इनको लीवी भी कहा जाता है। अगर आपके क्वेश्चन में आ जाए कि लीवी की क्या थिंकिंग थी, किस तरह से लिखा गया, उसको बताइए, ठीक है, तो आप यहाँ पे लीवी को डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं लीवी की बात करूं कि लीवी का क्या इतिहास लेखन की पद्धति थी, तो लीवी एक रोमन इतिहासकार थे, ठीक है, रोमन इतिहासकार के तौर पे जाने गए। रोमन इतिहासकार के साथ साथ में ही इनका इतिहास लेखन की पद्धति क्या थी, स्टार्टिंग में वो कैसे लिखते थे, स्मारकीय इतिहास लिखते थे। मॉन्यूमेंट्स जो होते हैं, ठीक है, अलग अलग स्मारक होते हैं, मॉन्यूमेंट्स होते हैं, मॉन्यूमेंट की हिस्ट्री लिखा करते थे रोम के अंदर में लीवी, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ था 59 ईसा में हुआ था इनका जन्म, ठीक है, ईसा पूर्व में, 59 ईसा पूर्व के अंदर में इनका जन्म हुआ था। और ये इटली के शहर में, इटली के अंदर में इनका जन्म हुआ था, इटली के एक शहर में, ठीक है। इनकी मृत्यु 17 ईसा में हुआ था, ईसा पूर्व में। और साथ साथ में इन्होंने एक, इनकी जो पूरी हिस्ट्रीग्राफी है 142 पुस्तकों के अंदर में संकलन किया गया, जो बहुत सारी पुस्तक तो बाद में खो गई और उन्हीं के आधार पर इनके बारे में हम बताते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ में यहाँ पे दूसरे आते हैं टैसियस, ठीक है, इनका इनका भी नाम को लेकर कई जगह पे ना अलग अलग हैगा, ठीक है, तो कई जगह पे इनको अलग अलग तरीके से लिखा जाता है, पर आपकी बुक में इसी तरह से लिखा गया है टेशियस, ठीक है। तो टेसी टेस टैसिटस टैसिटस जो थे एक साम्राज्यवादी प्रशासनिक निकटता से संबंध रखते थे, जो इनकी थिंकिंग थी वो साम्राज्यवादी प्रशासन से बहुत ज़्यादा मिलती थी, ठीक है। लेखों के अंदर में 50 साल का रोमन साम्राज्य को इन्होंने जिक्र किया है, 50 साल का पूरा रोमन साम्राज्य को बताया है इन्होंने। साथ साथ में इन्होंने प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, उच्च वर्गों के अंदर में जो कार्य करते थे, जो प्रशासन में कार्य करने वाले लोगों के अंदर में असंतोष की भावना थी रोम के अंदर में, उसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया है। उत्तराधिकारी से संबंधित प्रश्नों के ऊपर में जिक्र किया है कि राजा एक के बाद दूसरा प्रशासन का अधिकारी कौन बनेगा, ठीक है। राजनीतिक मामलों के अंदर में सेना की क्या भूमिका रही है उसके बारे में यहाँ पे वर्णन किया गया है, ठीक है। सेम पद्धति लिविस की भी यही थी कि किस तरह से प्रशासनिक हो रहा था, चल रहा था, ठीक है, युद्ध कला किस प्रकार के था, ठीक है, इन्होंने इसके बारे में जिक्र किया है। अगर लिविस की हम बात करते हैं, लिवी की बात करते हैं, लिविस या लिवी, ठीक है, लिवी भी नाम से आता है, लिविस के नाम से भी आता है। तो अगर हम लिवी की बात करते हैं तो लिवी ने भी यही चीज़ें बताई कि किस तरह से उनका प्रशासनिक व्यवस्था चल रहा है, क्या चीज़ें हैं, कैसे हैं, ठीक है, वो आधार बनाकर यहाँ पर दिखाते हैं, ठीक है। मेनली जो आपका क्वेश्चन इस वाले चैप्टर के अंदर में बनता है Thucydides और हेरोडोटस से ही बनता है, लिवी और टेसिस, टैसिटस से नहीं बनता है क्वेश्चन, ठीक है। फिर भी अगर बनता है तो आप इसको रफली पढ़ सकते हो। यहाँ पे क्वेश्चंस किस तरह से बनकर आते हैं, पहला क्वेश्चन बनकर आता है यूनान की लेखन पद्धति किस प्रकार की है, रोम की लेखन पद्धति किस प्रकार की है। अगर यूनान की आती है तो दोनों इतिहासकार का बताओगे, रोम का आता है तो ये दोनों इतिहासकार का बताओगे। मैंने सिर्फ इस दोनों के इंट्रोडक्शन दिए थोड़ा सा, बाकी चीज़ें आप अपनी बुक से थोड़ा सा पढ़ोगे जिससे आपको क्लियर हो जाएगा, आपका भी थोड़ा सा रफली रिवीजन हो जाएगा बुक से और इंटरेस्टिंग रहेगा। जो भी स्टूडेंट्स हैं अपनी बुक लें, देखो बुक का भी मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरे पास यहाँ पे पड़ी हुई है आपकी बुक, ये रही आपकी बुक यूनानी-रोमन परंपरा, जिसके अंदर में पूरा यहाँ पे आ जाता है किस प्रकार से शैली है, किस प्रकार से घटना है, इनके बारे में ही ये चीज़ें आपको पढ़ना है। रफली जो मैंने आपको चारों इतिहासकारों के बारे में बताया है वही यहाँ पर आपको पढ़ने के लिए मिलेगा, और कुछ भी नहीं किसने कैसे लिखा क्या लिखा उसके बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है, ठीक है, आप पढ़ सकते हो, ठीक है, ईजिली है, समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट जो चैप्टर है इसके अंदर में हम चीन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि चीन की इतिहास लेखन पद्धति किस प्रकार से है। तो इंपॉर्टेंट वीडियोस होने वाली हैं आगे की आने वाली भी, तो वीडियोस को लास्ट तक देखिए, समझिए। अगर आपके लिए वैल्यूबल है, ठीक है, जो भी आप वीडियो देख रहे हो आपके लिए वैल्यूबल है, आप हमारे लिए हमारे प्रति थैंकफुल हैं, तो हमारे चैनल को The e nub चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं, जिससे हमें क्या होता है, हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और अच्छे से वर्क करते हैं और आपके लिए अच्छे से वीडियो बनाते हैं। और फ्रेंड्स हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। तो thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.